नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. कभी छत पर तो कभी घर की दहलीज पर, कभी बालकनी में नन्ही चिड़िया गौरैया की संख्या भले ही कम हो रही है, लेकिन इनका घर में आना अच्छा होता है या नहीं, ये हर कोई जानना चाहता है, क्योंकि गौरैया जितनी खूबसूरत दिखती है उनके बारे में कुछ खास बातें जानकर आपको उतनी ही हैरानी होगी। आपके घर के वास्तु का संबंध गौरैया से है, क्योंकि गौरैया आपके घर का वास्तु को सुधार देती है। गौरैया को हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण स्थान है ये तो आप जानते हैं। और गोस्वामी तुलसीदास ने भी राजा दशरथ के घर में गौरैया के घोंसला का वर्णन किया है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर घर में उत्तर दिशा और ईशान कोण में गौरैया अपना घोंसला बनाए तो ये बहुत शुभ होता है। घर में सुख शांति समृद्धि बढ़ती है, पारिवारिक जीवन की दिक्कतें धीरे धीरे दूर होने लगती है। वैसे अगर हम चूँकि किसी भी जगह पर गौरैया घोंसला बनाती है तो ये एक अच्छा संकेत माना जाता है। इस तरह से अगर कहीं भी आपके घर में भी अगर कहीं गौरैया घोंसला बना ले तो भूल कर भी मत हटाइएगा। दस तरह के वास्तु दोष अपने आप ही समाप्त हो जाते हैं। और ऐसा आपने सुना होगा कि महाभारत काल में भी महारानी कुंती के महल में गौरैया का घोंसला बना था। वास्तुशास्त्र कहता है कि गौरैया का घर में आना बहुत ही शुभ होता है। इनके आने से जीवन में मधुरता आती है, बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं, कार्य क्षेत्र में सफलता मिलती है। और अगर गौरैया सुबह सुबह दिख जाए तो बहुत शुभ होता है, क्योंकि इससे आपका पूरा दिन बेहतर हो जाता है, आपका पूरा दिन अच्छा गुजरता है, हर कार्य में सफलता मिलती है। तो गौरैया माँ लक्ष्मी का भी प्रतीक है, इसीलिए उनके आने से आपके जीवन में खुशियाँ आती है। अब हम दूसरी तरफ अगर बात करें तो देखिए, गौरैया को वैसे तो बहुत सारे राज्य में जो राजकीय पक्षी होता है वो भी निर्धारित किया हुआ है, लेकिन हिंदू धर्म में सीधे तौर पर गौरैया का आना घर में अच्छा होता है, शुभ होता है। जीवन में सफलता मिलने लगती है, जो भी विफलताएं थी वो समाप्त हो जाती है, कार्यों में सफलता होती है और इनका रहना अच्छा होता है। तो अगर आपके भी घर में आती है गौरैया तो आप बड़े ही भाग्यवान हैं। आपको मुबारक। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।